हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Optometry with TARIK पर। मैं TARIK मलिक आपका स्वागत करता हूँ और आज हम बात करेंगे Photochromic lenses के बारे में। आज हम जानेंगे कि क्या होता है एक Photochromic lens, कैसे बनाए जाते हैं Photochromic lenses और कौन-कौन सी चीज़ें उसकी परफॉर्मेंस पर अफेक्ट करती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। क्या होते हैं Photochromic lenses? तो अगर हम इस वर्ड Photochromic lens को समझें तो इसमें ये दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं, फोटो और क्रोमिक। फोटो का मतलब होता है लाइट और क्रोमा का मतलब होता है कलर। सो इससे हमें ये समझ में आता है कि अगर कोई लेंस हो जिसका कलर आपके लाइट के हिसाब से चेंज हो, उसे हम Photochromic lenses बोल सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि अगर एक लेंस को किसी भी पर्टिकुलर लाइट के सामने रखा जाए और वो अपना कलर अगर चेंज करता है, उसे हम कहते हैं Photochromic lenses. तो Photochromic lenses जो बनाए जाते हैं ये उस कंसेप्ट पे बेस्ड हैं कि कभी भी अगर इन पर यूवी लाइट को इंसिडेंट किया जाए या फिर इन पर अगर यूवी लाइट पड़ती है तो ये अपना कलर जो है ट्रांसपेरेंट से डार्क शेड की तरफ कन्वर्ट कर लेंगे। मतलब जब आप इंडोर्स में रहते हैं या फिर घर के अंदर या फिर छांव में और जहाँ पे यूवी लाइट इस पर नहीं पड़ रही तो ये वाइट रहेंगे और जैसे ही आप बाहर जाते हैं तो ये अपने आप इनका कलर चेंज करने लगते हैं, जो कि अलग-अलग कलर्स में मिलते हैं। ये ग्रे या फिर ब्राउन में चेंज हो जाते हैं। तो इन्हें कहते हैं हम Photochromic lenses. नेक्स्ट हम देखेंगे कि Photochromic lenses बनाए कैसे जाते हैं। Photochromic lenses बनाने के कई तरीके हैं, जिनमें से कि कमर्शियली चार तरीके कॉमनली यूज़ किए जाते हैं। उनमें से पहला तरीका है जिसे हम कहते हैं in mass technology. तो in mass technology क्या होती है? इन मास का मतलब होता है कि आपने मटेरियल के अंदर ही फोटोक्रोमिक जो आपका पिगमेंट है या फिर जो मटेरियल है जो उस कलर को एक अलग इसमें कन्वर्ट करता है अलग कलर के लेंस में, उसे हम कहते हैं in mass technology. यहाँ पे हम ग्लास और फोटोक्रोमिक आपका जो मटेरियल है उसे लेकर हम साथ में मिक्स करते हैं और एक मोल्ड के अंदर डाला जाता है और उस मोल्ड को कंप्रेस करते हैं ताकि आपका एक लेंस का ब्लैंक बन जाए। तो इसमें in mass technology में आपके पूरे मटेरियल के अंदर आपका जो है फोटोक्रोमिक पिगमेंट पाया जाता है।
सेकंड है आपका imbibition technology. Imbibition surface technology में क्या करते हैं, यहाँ पे आपका एक प्लास्टिक लेंस को फोटोक्रोमिक पिगमेंट जो है, जो कि आपको फोटोक्रोमिक इफेक्ट देगा, उस डाई में डुबोया जाता है और वो डाई इस लेंस को अब्जॉर्ब करना चालू कर देती है। जैसे ही आपका लेंस इसे अब्जॉर्ब करने लगेगा, इस लेंस के चारों तरफ एक लेयर सा बन जाएगा जो कि फोटोक्रोमिक होगा और जैसे ही ये धूप के साथ इंटरैक्ट करेगा इसका कलर चेंज होने लगेगा। अगला जो टेक्नोलॉजी है इसे कहते हैं front surface coating technology. Front surface coating technology में क्या होता है कि आपका जो लेंस है, जो आपका सीआर लेंस है, उसके ऊपर एक पतली सी फोटोक्रोमिक पिगमेंट की लेयर को उसमें चिपकाया जाता है, जिसके ऊपर आपकी प्रोटेक्टिव और स्क्रैच रेजिस्टेंट कोटिंग लगाई जाती है। ये लेंसेज आपको सिर्फ फ्रंट सरफेस पे ही आपका यूवी प्रोटेक्शन देते हैं, बैक सरफेस पे यूवी प्रोटेक्शन नहीं होता है। इसमें आपको जो पर्टिकुलर लेयर है वो दिखेगी जब भी आपका फोटोक्रोमिक इफेक्ट पाया जाएगा। चौथी टेक्नोलॉजी जो है उसे कहा जाता है ट्रांसबॉन्डिंग टेक्नोलॉजी, जहां पर मल्टीपल लेयर, जहां पे एक प्लास्टिक की शीट जो कि ग्रीन कलर की दिख रही है आपको, और आपकी जो लेयर है, एक होती है इंक लेयर और एक होती है बाइंडर लेयर, इन तीनों लेयर को एक मोल्ड में दबाया जाता है जिससे कि ये एक सिंगल लेयर में बन जाते हैं। यहाँ पे अलग-अलग लेयर को साथ में रख के बॉन्ड किया जाता है, जिसे रेजिन के साथ चिपका दिया जाता है, जिससे कि आपको ट्रांसबॉन्डिंग photochromic lenses मिलते हैं। अब बात करते हैं glass photochromic lenses के बारे में। तो जो glass photochromic lenses हैं ये हमारे बनते हैं आपके in mass technology से। In mass technology में ग्लास का जो मटेरियल है, जो कि है आपका सिलिका और बाकी अदर मटेरियल्स, इन्हें मिक्स किया जाता है फोटोक्रोमिक मटेरियल के साथ और इन्हें पिघला कर मोल्ड के अंदर डाला जाता है और बाद में उस मोल्ड से जो हमें मिलता है वो आपका मिलता है एक photochromic lens ब्लैंक। अब ये काम कैसे करता है? जो आपके इसमें पिगमेंट होते हैं इन्हें कहते हैं silver halide crystal. Silver halide एक ऐसा केमिकल है जो कि यूवी के साथ संपर्क में आने पर उसका सिल्वर और उसका हेलाइड दोनों अलग-अलग हो जाते हैं। सिल्वर जो है अपना कलर चेंज करके काला हो जाता है और आके सरफेस पे जमा होने लगता है, जिसके वजह से ही आपका जो लेंस है वो ब्लैक होने लगता है। जैसे ही ये केमिकल रिएक्शन बंद हो जाए, मतलब आपका यूवी लाइट पड़ना बंद हो जाता है, ये वापस से रिवर्स होना चालू होता है, जहां पर आपका सिल्वर वापस से हेलाइड के साथ जॉइंट होकर वापस से कलरलेस बन जाता है और आपका जो ग्लास है वो वापस से ट्रांसपेरेंट बन जाता है।
बात करते हैं plastic photochromic lenses की। ये बनाए जाते हैं imbibition टेक्नोलॉजी से और आपके फ्रंट कोटिंग टेक्नोलॉजी से। यहाँ पर जो केमिकल यूज़ किया जाता है इसका नाम है Indolino Spironapthoxazines. ये जो केमिकल है ये पहले बहुत यूज़ किया जाता था। हाल ही में एक और नया केमिकल पाया गया है जिसे हम कहते हैं Diaryl Napthopyrans. ये केमिकल जो है ये आपके ऑर्गेनिक डाइज हैं। ये एक तरह का डाई है जो कि सेम आपके silver halide जैसा ही काम करता है। जैसे ही यूवी इस पे इंसिडेंट होती है ये अपना कलर चेंज कर लेते हैं केमिकल रिएक्शन की वजह से, और जैसे ही यूवी लाइट को हटा ली जाती है वो रिएक्शन रिवर्स होकर वापस से वो कलर्ड से आपका कलरलेस बन जाते हैं। अब बात करेंगे हम उन फैक्टर्स की जो कि आपके Photochromic lens के परफॉर्मेंस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं या फिर जो आपके फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। पहला जो है उसे कहते हैं हम लाइट इंटेंसिटी, मतलब लाइट जो है वो कितनी इंटेंस है। तो इसमें सीधी बात जो अगर हम कहें, यूवी लाइट जितनी इंटेंस होगी आपका फोटोक्रोमिक इफेक्ट उतना ही ज़्यादा होगा। ज़्यादा इंटेंस लाइट का मतलब है जो यूवी रेस की पावर है वो ज़्यादा होगी और ज़्यादा से ज़्यादा केमिकली रिएक्ट करेगी, जिसके वजह से आपका जो लेंस है वो और ज़्यादा काला होगा। और अगर आपकी यूवी की इंटेंसिटी कम है तो इसमें जो है आपका डार्कनेस भी कम होगा। नेक्स्ट जो है वो है टेम्परेचर। ये चीज़ बहुत ही ज़रूरी है समझना कि आपका अगर कलरलेस से कलर्ड में ट्रांसफ़र होता है वो होता है यूवी एनर्जी के वजह से, पर अगर आपका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है वो उसी रिएक्शन को रिवर्स कर देता है, जिसके वजह से आपका जो पिगमेंट है वो वापस से कलरलेस होने लगता है। उसी वजह से आपका जो Photochromic lenses है, यूवी एनर्जी ज़्यादा होने पर काला ज़्यादा होता तो है, पर अगर आपका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है तो वो वापस से आपका जो है कलरलेस होना चालू हो जाएगा, जिसकी वजह से अगर आप देखेंगे आपके Photochromic lenses उन एनवायरनमेंट या फिर उन जगहों पर ज़्यादा काम करते हैं जहाँ पे यूवी लाइट तो है पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं है। पर अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है जैसे कि रेगिस्तान वगैरह जगहों में, वहाँ पर यूवी लाइट के ज़्यादा होने के बावजूद आपका जो फोटोक्रोमिक है बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होगा क्योंकि वहाँ टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। उन जगहों पर फोटोक्रोमिक से ज़्यादा बेहतर होगा कि हम टिंटेड लेंस दें या फिर पोलरॉइड लेंसेज दे दें जिनमें एक परमानेंट टिंट होता है। अगली चीज़ है एक्सपोजर मेमोरी। एक्सपोजर मेमोरी का मतलब होता है जैसे कि ये एक केमिकल रिएक्शन है तो जितनी ज़्यादा बार ये रिएक्शन रिपीट होगा उतना जल्दी या फिर उतना ज़्यादा ये केमिकल रिएक्शन ईजीली होगा। तो अगर हम देखें कि कोई पर्टिकुलर Photochromic lens अगर एक दिन पुराना है और वही लेंस अगर 50 दिन पुराना हो तो जितना ज़्यादा पुराना आपका लेंस होगा वो उतना ज़्यादा डार्क होता है या फिर उतना जल्दी आपका डार्क होता है। तो एक्सपोजर मेमोरी जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तीसरा, चौथा है आपका लेंस थिकनेस। अब जैसे कि हम लोगों ने अलग अलग टेक्नोलॉजीज़ देखी जहाँ पे Photochromic lenses बनाए जाते हैं, उन Photochromic lenses में कुछ टेक्नोलॉजीज़ थी जो थी imbibition टेक्नोलॉजी जो सरफेस पे है, या फिर in mass technology जहाँ पे आपका पूरे सरफेस में अंदर आपका पिगमेंट प्रेजेंट है। तो जैसे कि हमने देखा जितना ज़्यादा थिक आपका लेंस होगा उतना ज़्यादा पिगमेंट वहाँ पे प्रेजेंट होगा। तो मान लीजिए आपका लेंस जो है एक माइनस लेंस है, वो भी हाई पावर्ड, तो इसमें क्या होगा कि आपके साइड में पेरीफेरी में जो आपका लेंस है बहुत थिक होगा, जिसके वजह से वहाँ पे ज़्यादा पिगमेंट प्रेजेंट होगा और वो ज़्यादा डार्क होगा, और सेंटर जो है बहुत थिन होने की वजह से वहाँ पे कम या फिर बहुत ही कम आपके पिगमेंट होंगे जो कि कम डार्क होगा, जिसके वजह से अगर आप देखेंगे तो आपको एक बुल्स आई पैटर्न दिखेगा जहाँ पे कि सेंटर में आपका कम डार्क और पेरीफेरी में ज़्यादा डार्क होगा। हालांकि वही चीज़ अगर आप एक प्लेनो लेंस देखेंगे जहाँ पे इवन थिकनेस होता है सारी जगहों पे, वहाँ पे आपका यूनिफॉर्म डार्कनेस में देखने के लिए मिलेगा। अब बात करते हैं हम क्या-क्या advantages हैं आपकी Photochromic lenses की। पहला तो है इसका डुअल रोल। डुअल रोल का मतलब होता है कि ये आपका as a shade as well as आपके रेगुलर यूज़ के लिए यूज़ किया जा सकता है। जिनका हाई पावर है, जो कि गॉगल्स वगैरह नहीं पहन पाते, उनके हाई पावर की वजह से वो एक फोटोक्रोमिक में दोनों काम कर सकते हैं, outdoor as well as indoor. दूसरा है अब्जॉर्ब्स यूवी लाइट। जैसे कि हम जानते हैं कि यूवी लाइट जो है हमारी आंखों के लिए हानिकारक होती है, तो ये जो Photochromic lenses हैं ये उन यूवी लाइट को अब्जॉर्ब कर लेती हैं और हमारी आंखों को यूवी लाइट से बचाती हैं। तीसरा है रिड्यूसेस इंटेंसिटी ऑफ लाइट, मतलब जो लाइट की तीव्रता है वो कम कर देती है। मान लीजिए कि आप बाहर गए हैं जहाँ बहुत धूप है और आपका लेंस जो है वो डार्क हो जाता है ऑटोमेटिकली, तो आपको देखने में उतनी दिक्कत नहीं होगी जितना एक नॉर्मल क्लियर लेंस से होता है। अब बात करते हैं disadvantages के बारे में। पहला तो है difficult to change one lens. जैसे कि हमने थोड़ी देर पहले देखा कि इसमें एक्सपोजर मेमोरी होती है, जैसे कि अगर एक लेंस एक दिन पुराना है और एक लेंस पचास दिन पुराना है, दोनों के डार्कनेस में फ़र्क होगा। इस वजह से अगर हमें सिर्फ एक लेंस चेंज करना है, कभी-कभार ये बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक लेंस ज़्यादा डार्क और एक लेंस कम डार्क दिखता है, जिसके वजह से एक लेंस चेंज करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। दूसरा है do not perform in hot climate, मतलब ये जो बहुत ज़्यादा गर्म जगह होती है वहाँ पे फोटोक्रोमिक आपके उतने कारगर नहीं होते जितना कि आपके उन कंट्रीज़ में है या फिर उन क्लाइमेट में जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं है। जैसे कि अगर आप यूरोपियन कंट्रीज़ में जाओगे जहाँ टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं होता है पर यूवी होता है, वहाँ पे आपके फोटोक्रोमिक बहुत अच्छे काम करते हैं। पर वही आप अगर ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में जाओ जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, वहाँ फोटोक्रोमिक से बेटर जो होगा आपका एक टिंटेड लेंस होगा, क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से वो जो डार्कनेस आएगा वो वापस से रिवर्स हो जाता है और लेंस पूरी तरीके से डार्क नहीं हो पाता।
तीसरा है आपका doesn't perform well inside car. आपकी कार के अंदर जो है ये कम्प्लीटली डार्क नहीं होगा। ये क्यों होता है? क्योंकि आपकी जो कार की विंडशील्ड है वो इस मटेरियल से बनी है जो कि यूवी को अब्जॉर्ब कर लेती है। यूवी अब्जॉर्ब करने की वजह से कार के अंदर आपका बहुत ज़्यादा यूवी नहीं आता है और आपका लेंस को प्रॉपर उतना अमाउंट ऑफ यूवी लाइट नहीं मिलता है जिससे कि वो काला हो सके, पर लाइट की जो इंटेंसिटी है वो उतनी ही रहती है। उसी वजह से बहुत लोगों को ये कंप्लेंट रहता है कि यूवी जो है, आपका जो यूवी है वो यूवी प्रोटेक्शन आपको फोटोक्रोमिक इसमें कार के अंदर नहीं दे रहा है। ये होता है क्योंकि आपकी विंडशील्ड जो है वो ऑलरेडी यूवी फिल्म के लिए लगी हुई होती है। बेसिकली वो एक पॉलीकार्बोनेट शीट होती है जो कि यूवी को ऑलरेडी अब्जॉर्ब कर लेता है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और हमारे चैनल को फॉलो कीजिए। शुक्रिया, मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में।